नमस्कार दोस्तों, Puja Shaktti चैनल में आप सभी मेरे भाइयों और बहनों का बहुत बहुत स्वागत है। जय माता दी दोस्तों, आज जिस नए विषय पर हम चर्चा करेंगे वो है अमावस्या वाले दिन किस प्रकार से आप जो है हनुमान जी की पूजा आराधना से अपने जीवन के सभी रोग, दोष और कष्टों का निवारण कर सकते हैं। वो भी बहुत आसानी से। सावन का जो है अमावस्या आ चुकी है। अमावस्या का ये उपाय आप कभी भी कर सकते हैं, परंतु ख़ास तौर पर अगर ये आज के दिन कर लेंगे तो आपको बहुत लाभ प्राप्त होंगे। अमावस्या की रात चंद्रदेव के दर्शन नहीं होते हैं, इस कारण रात में अंधेरा बहुत ज़्यादा अधिक होता है। अमावस्या की रात में पूजन करने पर विशेष फलों की प्राप्ति होती है। अमावस्या की रात पर हम श्री लक्ष्मी जी की पूजा करते हैं, विष्णु आराधना करते हैं और यहाँ तक कि हम जो है हनुमान जी की पूजा पाठ करके शनि, राहु, केतु के दुष्प्रभाव से छुटकारा प्राप्त कर सकते हैं। अगर कोई भी विघ्न बाधा आ रही है तो आप जो है रात के समय में अपने घर पर ही कार्य कर सकते हैं। विशेष तौर पर अगर मंदिर जा सकते हैं कई जगहों पर, क्योंकि मंदिर नहीं होते हैं तो वो ये कार्य घर पर करें। परंतु अगर आपके घर के आसपास हनुमान जी का मंदिर है तो मैं कहूँगी कि आप उनके दरबार में जाइए और वहाँ पर सरसों के तेल का दीपक लगाइए जो कि चौमुखी होगा, यानी कि चार मुख वाला होगा। चार मुख वाला कैसा होगा? एक दीपक में चार बाती लगी हुई होगी और सरसों का तेल आपको लेना है। ये छोटा सा उपाय है लेकिन ये बहुत चमत्कारी उपाय है। इससे आपके जो परिवार है उसकी सारी परेशानियां तो दूर होती हैं, सभी प्रकार के विघ्न भी हटते हैं। और यहाँ पर आज आपको एक जो है चमत्कारी चौपाई भी बताते हैं, जिसको करने के बाद आपको जो है कभी भी रोग, दोष और जो शोक है कभी नहीं प्राप्त होगा और बल, बुद्धि, विद्या का जो ज्ञान है वो प्राप्त होगा। आपको क्या करना है, दीपक लगाने के बाद 11 या 21 बार आप जय श्री राम बोलिए और उसके बाद में आप चौपाई बोलेंगे, जय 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 हनुमान गोसाई कृपा करो गुरुदेव की नाई, जय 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 हनुमान गोसाई कृपा करो गुरुदेव की नाई, जय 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 हनुमान गोसाई कृपा करो गुरुदेव की नाई। ये जो चौपाई है हनुमान चालीसा की चौपाई है, परंतु ये बहुत चमत्कारिक रूप से असर दिखाती है। ये छोटी सी लाइन या शब्द या मंत्र आप जो भी कहना चाहते हैं इसे कहें। आप जब इसे लगातार उच्चारण करेंगे और वो भी ख़ास तौर पर मंदिर में बैठकर श्री हनुमान जी के सामने, तो आपके जीवन के सभी जीवन की जितनी भी बाधा हैं, परेशानी है, दूर हो जाएंगी। बहुत छोटा सा और बहुत सिंपल उपाय है। आप अमावस्या अमावस्या करना चाहते हैं तो हर महीने की अमावस्या पे कर लीजिए। मंगलवार या शनिवार अगर मंदिर जाते बने तो मैं कहूँगी दो दो दिन जाके करिए। अगर केवल मंगलवार जा सकते हैं या केवल शनिवार जा सकते हैं तो उस दिन भी आप कर सकते हैं, परंतु आप ये करिए उपाय, आप देखेंगे आपको और किसी उपाय को करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आपके जीवन से सभी प्रकार की परेशानियां जो हैं समाप्त हो जाएंगी। हर मंगलवार या शनिवार के दिन बजरंग बली को जो है आपको बनारसी पान भी अर्पित करना चाहिए। बनारसी पान का पत्ता जो है अर्पित करने के बाद आप क्या होता है, आपके जीवन में हनुमान जी की कृपा प्राप्त होने लगती है।
वहीं पे जो भक्तगण रामायण या श्री रामचरितमानस का पाठ करते हैं और उनके दोहे प्रतिदिन पढ़ते हैं, उन्हें कभी भी अपने जीवन में किसी भी कष्ट का सामना नहीं करना पड़ता है। इसके अलावा आज आपको बताएंगे अमावस्या वाले दिन आपको क्या करना है। आप किसी भी हनुमान जी के मंदिर में जाएं, अपने साथ एक नारियल लेकर जाएं जो कि पानी वाला नारियल हो। उसे पहले ही आप देख लीजिए कि उसके अंदर पानी होना चाहिए। मंदिर में जाकर नारियल को अपने सिर के ऊपर से सात बार क्लॉकवाइज आप घुमा लीजिए। इसके बाद इस नारियल को हनुमान जी के सामने ही फोड़ दें। इस उपाय के बाद आपके ऊपर की जितनी भी ऊपरी बाधाएं हैं, नज़र दोष है या कोई ग्रह दोष है या आपको लगता है कि बहुत परेशानियां आ रही हैं, कार्य बहुत रुक रहे हैं, कर्जा बहुत बढ़ रहा है या धन अचानक से बंद हो गया है या किसी भी प्रकार की कोई परेशानी होगी, बीमारी अगर होगी, तो वो सब चीज़ें जो है बहुत ही जल्दी समाप्त हो जाएंगी, क्योंकि कलयुग में श्री हनुमान जी ही जागृत देवता हैं जिनकी पूजा आराधना करने से वो बहुत जल्दी प्रसन्न तो होते हैं, साथ ही साथ अपने भक्तों के बहुत बड़े रक्षक भी हैं। भूत बाधा हो, प्रेत बाधा हो या कोई नवग्रह बाधा हो या किसी भी प्रकार की कोई बाधा होती है, केवल श्री हनुमान जी की पूजा पाठ के बाद आप देखेंगे कि आपके जीवन में किस प्रकार से जो है सुख समृद्धि आती है। आज के दिन पर यानी अमावस्या वाले दिन विशेष तौर पर हमें सुंदरकांड का पाठ पढ़ना या सुनना चाहिए, जिससे कि हमारे जीवन के सभी विघ्न हरे। सुंदरकांड का पाठ अगर पढ़ नहीं सकते हैं तो केवल सुनने मात्र से भी आपको पुण्यों की प्राप्ति होती है, आपके जीवन के जितनी भी बाधाएं हैं वो समाप्त होती हैं। आप अगर हनुमान जी की पूजा में शाम के समय पर सरसों का तेल या चमेली का तेल उनके द्वार में जाकर लगाते हैं और मन ही मन अपनी मनोकामनाएं दिल से कहते हैं, श्री राम जी को याद करते हैं, तब भी हनुमान जी की विशेष कृपा जो है आपको प्राप्त होती है। अब जो आपको उपाय बताया था कि आप जो है मंदिर में जाकर अगर कई सवाल आएंगे कि हम मंदिर में क्योंकि अलाउ नहीं होता है, हम नारियल फोड़ दें, तो उसकी जगह पर भी आपको एक उपाय बताते हैं। अगर आप वहाँ पर जाकर नारियल नहीं फोड़ सकते हैं, तब आपको ऐसी स्थिति में क्या करना है, रात के समय पर, आज क्योंकि अमावस्या है, रात के समय पर हनुमान जी के मंदिर में जाएं और उस जब नारियल को ख़रीदें और उसे दो मिनट अपने हाथ में रखकर अपनी जो भी मनोकामना है वो कहें और आप जो है ऑरेंज सिंदूर से स्वास्तिक का चिन्ह बनाएं। आपको स्वास्तिक कटा हुआ नहीं बनाना है, कृपया उसके लिए हमने एक पहले वीडियो बनाया था कि स्वास-, मंदिर स्वास्तिक आपको कैसे बनाना है, कृपया पहले आप उसे देख लीजिए, उसके बाद वो स्वास्तिक बनाइए। और फिर ये जो सिंदूर लगा, अ, नारियल है, ये हनुमान जी के चरणों में आप ये जो है अर्पित कर दीजिए, क्योंकि हनुमान जी को जो भी व्यक्ति सिंदूर दान करता है या सिंदूर अर्पित करता है या सिंदूर उनके मंदिर में देकर आता है, उस पर कभी भी विघ्न नहीं आते हैं, उसकी सभी प्रकार की मनोकामनाएँ भी पूर्ण होती हैं और उससे जो है विशेष कृपा प्राप्त होती है। तो आप ये कार्य करिए और देखिए कि किस प्रकार से आपके जीवन में जो है नई चीज़ें आने लगेंगी, नए लोग जुड़ने लगेंगे। अब भाइयों और बहनों, अब आगे आपको और भी चमत्कारी चौपाइयाँ बताते हैं जो कि अमावस्या के साथ साथ आप जो है मंगलवार और शनिवार को भी इनका लगातार जो है जाप कर सकते हैं। एक तो 108 बार आपको जो है इन चौपाइयों का जाप करना है। अगर भूत बाधा या फिर नज़र दोष से पीड़ित है या आपको ऊपरी बाधा कोई परेशान कर रही है, ऐसे समय पर आपको क्या करना है, ख़ास तौर पर अमावस्या पर सुबह शाम या किसी भी समय सच्चे दिल से और सफाई का कृपया ध्यान रखें, क्योंकि हनुमान जी की पूजा में जो है साफ सफाई का विशेष तौर पर ध्यान रखा जाता है। तो आपको चौपाई जो है इस प्रकार पढ़नी है। भूत पिशाच निकट नहीं आवे, महावीर जब नाम सुनावे। प्रातःकाल सूर्योदय से पूर्व या सायंकाल सूर्यास्त के पश्चात इस चौपाई को 108 बार जाप करने से आप पर से जो है सभी प्रकार के भय हटेंगे, आत्मविश्वास बढ़ेगा, साथ ही साथ आपके जीवन में हर तरफ से सफलताएं प्राप्त होंगी। कोई पीड़ा है या फिर आपको जो है बहुत ज़्यादा बीमारियों ने घेर रखा है या शारीरिक पीड़ा से ग्रस्त है, शरीर बहुत दुखता है या भार रहता है शरीर पर, तो ऐसे में आपको क्या करना है, आपको चौपाई जो होगी वो इस प्रकार बोलनी है। नासे रोग हरे सब पीड़ा, जपत निरंतर हनुमान बीड़ा। ये लंबी से लंबी बीमारी के लिए भी रामबाण इलाज है। ये आपकी जो कोई भी आर्थिक स्थिति ना होने के बाद भी जो है बीमारियां आपको घेरे रहती हैं, बहुत डॉक्टरी खर्चे लगते हैं, तो केवल इस चौपाई का जाप करें, आप देखेंगे कि इस प्रकार से आपको जो है सफलताएं मिलेंगी। परंतु आपको जो जाप है वो 108 बार करना है। बहुत छोटी-छोटी चौपाइयाँ हैं, आप इजीली जो है 108 बार जाप कर सकते हैं। कर्ज मुक्ति के लिए या फिर आप जो है बहुत ज़्यादा आर्थिक संकट से परेशान हो रहे हैं, सभी प्रकार की परेशानियों से लड़ने की शक्ति देने के लिए तथा आपके मार्गों में आ रही सभी प्रकार की अड़चनों से समाप्ति के लिए आपको बोलना है अष्ट सिद्धि नवनिधि के दाता असबर दीन जानकी माता। अब ये चौपाई 108 बार पढ़ें या आधा घंटा लगातार करें या फिर स्नान करते समय ये जो कार्य है, क्योंकि पहले नदी में स्नान किया जाता था तब ये चौपाई पढ़ी जाती थी, परंतु आजकल जो है आप वॉशरूम जो है कनेक्टेड होते हैं तो वहाँ पर तो मैं नहीं कहूँगी। आप जो है कार्य करें कि आप नहाने के बाद स्वच्छ कपड़े पहनकर उसके बाद जब आप पूरे गीले रहते हैं ना, कि बाल वाल आपके गीले रहते हैं, उसी समय पर आप जो है इस चौपाई का पाठ कर लें, तो आपको जो है जितनी भी परेशानियां हैं उनसे मुक्ति प्राप्त होगी, मार्ग में आ रही अड़चनें समाप्त होंगी और आपका आत्मविश्वास जो है बहुत ही ज़्यादा चमत्कारिक रूप से बढ़ने लगेगा। क्योंकि अष्ट निधि के मतलब अष्ट निधि मतलब आपकी सभी प्रकार की जितनी भी रिद्धि सिद्धि नवनिधि जो हम कहा जाता है, सभी की प्राप्ति आपको होती है। कुछ ही दिनों में आप देखेंगे आपके रुके हुए कार्य जो है बनने लगेंगे, सभी परेशानियां जो हैं दूर होने लगेंगी, साथ ही साथ जो आपका ज्ञान है वो बहुत बढ़ने लगेगा। विद्या बाण के लिए अभी आप जो है या वाणी की जो आप सफलता चाहते हैं, वाणी आप मीठी करना चाहते हैं, उसके लिए भी आप बोल सकते हैं। विद्या बाण गुणी अति चातुर, राम काज करबे को आतुर। बिना ज्ञान और बुद्धि के संसार में कुछ भी पाना संभव नहीं है। ऐसे में व्यक्ति सदैव ही परेशान और गरीब रहता है। इसीलिए आपको जो है विद्या के साथ बुद्धि तथा वाणी तीनों का संयोग होना बहुत ज़रूरी है। तो केवल इतनी सी चौपाई आप 108 बार जपें, आप देखेंगे कि आपको जो है बहुत ही ज़्यादा ज्ञान की प्राप्ति होगी और आपकी बुद्धि भी बढ़ेगी और आपका जो है वाणी वाणी से क्योंकि आप मंत्र मुग्ध कर सकते हैं किसी को भी, तो वाणी में भी आपको जो है संयम प्राप्त होगा। इसके अलावा अगर आपका व्यापार नहीं चल रहा है, नौकरी अगर प्राप्त नहीं हो रही, तो ख़ास तौर पर नौकरी प्राप्ति के लिए, यानी आपके बिगड़े काम सभी बनाने के लिए, हमारे जब काम नहीं बनते हैं तभी हम मानसिक परेशानियों से जूझते हैं, तो ऐसे में आपको क्या कहना है, भीम रूप धरि असुर सहारे, रामचंद्र के काज सवारे। तो आप जो है और उसका श्री राम श्री राम का जाप कर सकते हैं। 108 बार पहले आप ये चौपाई करें और ये चौपाई मंगलवार या शनिवार को भी अगर आप मंदिर में जाकर कहते हैं तो भी आपको बहुत विशेष लाभ होगा। मंदिर में जाकर नहीं कह पाते हैं तो केवल घर पर करें। दिन के समय में कभी भी कर सकते हैं। डर लग रहा है, भय सता रहा है, मानसिक परेशानी हो रही है, तो कोई भी चौपाई आप किसी भी समय, परंतु आप जो है साफ सुथरे रहें और आप जो है एकदम सफाई के साथ ही पूजा पाठ करें, तो आपको जो है बहुत ज़्यादा लाभ प्राप्त होगा। बहुत से लोग इसका लाभ उठा चुके हैं। ये छोटी-छोटी चौपाइयाँ बहुत चमत्कारी हैं और इससे जो है मनुष्य का जीवन बहुत जल्दी सुधरने लगता है। तो भाइयों और बहनों, आज अपनी वाणी को यहीं विराम देते हुए मैं आशा करती हूँ आज का वीडियो आप सभी को बहुत पसंद आया होगा। हम फिर मिलेंगे किसी नए विषय पर चर्चा करते हुए। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद मुझे सुनने के लिए। धन्यवाद दोस्तों।